हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Realme 12 Pro Android mobile phone में आप अपने Bluetooth की keeps stopping problem को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फोन का जो Bluetooth जब भी हम किसी दूसरे डिवाइस के साथ हम कनेक्ट करते हैं ना, तो हमारे Bluetooth वाले पेज पर जो है keeps stopping लिखा हुआ आ जाता है। तो इस Bluetooth की keeps stopping problem को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले Bluetooth को बंद करना है और आपके फोन का जो एयरप्लेन मोड होता है, एयरप्लेन मोड को चालू करना है। एयरप्लेन मोड को आपको कम से कम पाँच या दस सेकंड आपको चालू रखना है, इसके बाद इसे बंद कर देना है। ये एक छोटा सा प्रोसेस है, आपको एक बार इसे करके देख लेना है, इससे भी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, ठीक है। अब देखिए अगला काम करना क्या है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है, अपडेट है या नहीं है। पहले तो मोबाइल फोन का इंटरनेट आप चालू कर लीजिए, इसके बाद आपको जो है ना मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है, ठीक है ना। सेटिंग पेज को ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज के अंदर आपको सबसे ऊपर ये सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे आपको सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है। सॉफ्टवेयर आप लिखेंगे तो नीचे की साइड आपको ये सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन होता है, इसे टैप करना है। आपको फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग पेज में लाएगा। आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम करना क्या है, आपको मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है हमारे फोन की नेटवर्क सेटिंग कभी कभार ठीक से काम नहीं करती है, जिसके कारण हमारे Bluetooth में keeps stopping की प्रॉब्लम आती है। तो मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। आपको नीचे की साइड रीसेट नेटवर्क सेटिंग का ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। आपका फोन आपको डायरेक्टली सेटिंग पेज में लाएगा। आपको रीसेट नेटवर्क सेटिंग का ऑप्शन टैप करना है। आपको नीचे एक पेज आएगा, इसमें दोबारा से रीसेट नेटवर्क सेटिंग पे टैप करना है। आपको नीचे यहाँ पे ना थोड़ी देर में लिखा हुआ आ जाएगा रीसेट नेटवर्क कंप्लीट, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आ चुका है नेटवर्क रीसेट कंप्लीट। इस तरीके से फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम आपको करना क्या है, आपको जो है ना मोबाइल फोन को ना रीस्टार्ट करना है। फोन को रीस्टार्ट करने के लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से थोड़ी देर तक दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक छोटा सा पेज ओपन हो जाएगा इस तरीके का। इसमें आपको जो व्हाइट वाला बटन है इसे आपको रीस्टार्ट की तरफ सरकाना है। इससे आपका फोन जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो गया, ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है, ठीक है। अगला काम ये करना है, आपको मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है, ठीक है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। आपको नीचे की साइड ऑप्शन शो हो जाता है erase all data factory reset का। फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग पेज में लाएगा। आपको नीचे की साइड ना इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फोन Bluetooth की जो keeps stopping की प्रॉब्लम है ये आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखना है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करना है, इससे आपके Bluetooth की keeps stopping की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।